नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी और आप देख रहे हैं हमारा खास show good morning India. Good morning India में आज खबरें क्या-क्या हैं बताएंगे आपको, लेकिन उससे पहले आपको एक महत्वपूर्ण जानकारी भी दे देते हैं। आज से News World India आप सभी के प्यार और आशीर्वाद की वजह से तमाम ओटीटी प्लेटफॉर्म्स पर भी आ गया है, यानी कि News World India को आज से आप तमाम ओटीटी प्लेटफॉर्म पर देख पाएंगे और 24/7 हम लाइव रहेंगे। देश दुनिया की जो भी बड़ी खबरें होंगी उससे आपको लगातार रूबरू कराते रहेंगे। तो चलिए अब खबरों का भी रुख कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले आपको बताते हैं आज का सुविचार। हर सूर्यास्त हमारे जीवन से एक दिन कम कर देता है, लेकिन सूर्य उदय हमें आशा भरा एक और दिन दे देता है, इसीलिए सुप्रभात। तो चलिए अब रुक कर लेते हैं खबरों का। पश्चिम बंगाल विधानसभा में आज से बजट सत्र शुरू हो रहा है। इस सत्र की शुरुआत में ही ममता सरकार और राज्यपाल के बीच टकराव की आशंका तेज हो गई है। इसी इसकी एक झलक आज दोपहर दो बजे दिखने की उम्मीद की जा रही है। बंगाल विधानसभा में बजट सत्र की शुरुआत दोपहर दो बजे राज्यपाल जगदीप धनखड़ के अभिभाषण के साथ शुरू होगी, लेकिन धनखड़ ने साफ कर दिया है कि जो सरकार ने लिखकर भेजा है वो सदन में हूबहू नहीं बोलेंगे। नियमों के मुताबिक विधानसभा के बजट सत्र की शुरुआत राज्यपाल के अभिभाषण से होती है। इस अभिभाषण को राज्य सरकार तैयार करती है और इसे राज्यपाल को पढ़ने के लिए दिया जाता है। आमतौर पर अभिभाषण में सरकार के कामकाज का बखान और आने वाली योजनाओं का खाका होता है, लेकिन राज्यपाल जगदीप धनखड़ की कई मौके पर ममता सरकार के कामकाज पर सवाल उठा चुके हैं। पंजाब में चुनावी मौसम के बीच बिजली की भारी कटौती हो रही है। राज्य में 15 से 16 घंटे बिजली की कटौती की जा रही है। हालात ऐसे हो गए हैं कि सरकारी दफ्तरों में काम के घंटों को कम कर दिया गया है, साथ ही एसी भी बंद रखने के आदेश दिए गए हैं। बिजली कटौती को लेकर विपक्ष कैप्टन अमरिंदर सिंह सरकार पर हमलावर हो गया है। इसके मद्देनजर आज अकाली दल सरकार के खिलाफ प्रदर्शन भी करेगा। पंजाब में हो रही बिजली कटौती से परेशान लोग सड़कों पर उतर चुके हैं और होशियारपुर जिले में कल गुस्साए लोगों ने होशियारपुर और ऊना रोड भी, भी जाम कर दिया था। बिजली कटौती किसानों के लिए और बड़ी मार है। धान की फसल के लिए बेचैन किसान बिजली कटौती से परेशान है। कल किसानों ने मोगा में लुधियाना फिरोजाबाद हाईवे पर को जाम कर पावर ग्रिड के आगे प्रदर्शन किया था। वहीं जम्मू और कश्मीर के पुलवामा में देर रात आतंकियों और सुरक्षा बलों के बीच मुठभेड़ शुरू हो गई। पुलिस ने बताया कि पुलवामा स्थित हंजिन राजपोरा में आतंकियों और सुरक्षा बलों के बीच एनकाउंटर शुरू हुआ।
सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार सुरक्षा बलों को ये इनपुट मिला था कि इलाके में कुछ आतंकी हैं, जिसके बाद सर्च ऑपरेशन चलाया गया। जानकारी के अनुसार तलाशी अभियान के दौरान जैसे ही सुरक्षा बल संदिग्ध ठिकाने पर पहुंचे, आतंकवादियों ने उन पर गोलियां चला दी। इसके बाद सुरक्षा बलों ने मोर्चा संभाला और भारी गोलाबारी की गई। रिपोर्ट्स के अनुसार मौके पर चार आतंकियों के होने की सूचना है। एनकाउंटर में सेना, पुलवामा पुलिस और केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के जवान शामिल हैं। उत्तराखंड में सत्तारूढ़ बीजेपी और मुख्य विपक्षी दल कांग्रेस से जुड़े अहम सियासी फैसले दिल्ली दरबार में अटके हुए हैं। सबकी निगाहें दिल्ली पर लगी हुई हैं। दरअसल आधी रात में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा से मुलाकात के बाद मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत को बृहस्पतिवार को ही शाम देहरादून लौटना था, पर अचानक उनकी वापसी का कार्यक्रम टल गया। अभी ये रहस्य बना हुआ है कि आखिर पार्टी के केंद्रीय नेताओं से उन्हें क्या दिशा निर्देश मिले हैं। मुख्यमंत्री खेमे का कहना है कि तीरथ सिंह रावत उपचुनाव में जाएंगे और अब गेंद चुनाव आयोग के पाले में है। चर्चा ये भी है कि दो तीन दिन में पार्टी का केंद्रीय नेतृत्व कोई बड़ा फैसला ले सकता है। ये बड़ा फैसला क्या होगा, इस पर कोई भी खुलकर अभी नहीं बोल रहा है। इस बीच पूर्व मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत भी इस वक्त काफी सक्रिय हैं। कुमाऊं दौरे से लौटने पर दून में उनके जोरदार स्वागत समारोह की पार्टी में खूब चर्चा हो रही। भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर शक्तिकांत दास ने बृहस्पतिवार को कहा कि कोरोना महामारी की दूसरी लहर से देश पर गंभीर असर पड़ा है। हालांकि बदहाल आर्थिक गतिविधियों में मई के आखिर से सुधार होना शुरू हो गया है। दास ने आरबीआई द्वारा तैयार की गई द्विवार्षिक वित्तीय स्थिरता रिपोर्ट में लिखा, जो आर्थिक सुधार 2020-21 की दूसरी छमाही में शुरू हुआ था, उस पर दूसरी लहर की वजह से कई साल इस साल अप्रैल मई में काफी प्रतिकूल असर पड़ा। हालांकि जिस तेजी से संक्रमण की दर बढ़ी, उसमें उतनी ही तेजी से कमी भी आई और इसके साथ ही मई के आखिर और जून की शुरुआत से आर्थिक गतिविधियों में भी तेजी आनी शुरू हो गई है। रामनगरी अयोध्या में हनुमानगढ़ी मंदिर में प्रसाद बढ़ाने को लेकर नागा साधु और गद्दीनशीन महंत प्रेमदास के बीच विवाद बढ़ गया। इस विवाद पर नाराज गद्दी नशीन महंत प्रेमदास ने हनुमानगढ़ी गेट पर ताला लगा दिया। इसके चलते श्रद्धालुओं को मंदिर में एंट्री भी नहीं मिली। दुकानदारों ने संतों पर लड्डू रोड पर फेंकने का भी आरोप लगाया है, जिसकी सूचना मिलते ही मौके पर पहुंचे प्रशासनिक आला अधिकारियों ने बातचीत कर मंदिर का ताला खुलवाया। आपको बता दें कि कोरोना गाइडलाइंस के अनुसार प्रसाद चढ़ाने पर रोक है। प्रसाद नहीं चढ़ाए जाने से महंत नाराज हो गए थे।
उत्तर भारत के अधिकतर क्षेत्रों में बृहस्पतिवार को लोगों को लू के कहर का सामना करना पड़ा। भीषण गर्मी की वजह से कई राज्यों में बिजली की मांग भी बढ़ गई है। वहीं भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने कहा है कि पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, उत्तर राजस्थान और उत्तर प्रदेश में अगले दो दिन तक लू की स्थिति बनी रहने की संभावना है। इन स्थानों पर चिलचिलाती गर्मी से फिलहाल कोई भी राहत नहीं मिलने वाली है। आईएमडी ने कहा कि राजधानी दिल्ली और उसके आसपास के इलाकों में सात जुलाई से पहले मानसून की बारिश होने की कोई भी संभावना नहीं है। इसके बाद क्षेत्र में जुलाई के शुरुआती पंद्रह दिनों में सामान्य से कम बारिश होने का अनुमान भी जताया गया है। दरअसल पिछले कुछ दिनों में देश के उत्तरी मैदानी इलाकों में तापमान 40 डिग्री सेल्सियस को भी पार कर गया है। आप अगर दिल्ली में रहते हैं या फिर आपका बच्चा दिल्ली में पढ़ता है तो कोरोना के संकट काल में अब आपको फीस में बड़ी राहत मिलने वाली है। दरअसल दिल्ली सरकार ने प्राइवेट स्कूलों पर हाईकोर्ट का आदेश लागू कर दिया है, जो कोरोना के इस मुश्किल वक्त में अभिभावकों के लिए बड़ी राहत लाएगा। अब दिल्ली में प्राइवेट स्कूल शैक्षणिक साल 2020-21 की फीस में 15% कटौती करेंगे। प्राइवेट स्कूलों में तीन महीने की फीस एक साथ नहीं जमा करनी होगी। स्कूल अब हर महीने फीस लेंगे। इसके साथ ही दिल्ली सरकार ने ये भी आदेश दिया है कि अगर किसी स्कूल ने बच्चों की फीस पहले ही ले ली है तो उसे 15% फीस या तो लौटानी होगी या फिर अगले साल की फीस में एडजस्ट करना होगा। इसके अलावा स्कूल किसी पेरेंट्स की आर्थिक तंगी की वजह से फीस बकाया होने पर बच्चों को स्कूल की किसी भी गतिविधि में भाग लेने से नहीं रोक सकता है। तो चलिए अब फिल्मी जगत से जुड़ी खबरों का भी रुख कर लेते हैं। एक्ट्रेस लीजा हेडन तीसरी बार मां बन गई हैं। लीजा ने बेटी को जन्म दिया है। दरअसल लीजा के पहले से ही दो बच्चे हैं और लीजा ने अपनी मां बनने की खुशखबरी बड़े ही अनोखे अंदाज में शेयर की है। लीजा ने बेटी के होने की अनाउंसमेंट सोशल मीडिया पर नहीं की। ये गुड न्यूज तब बाहर आई जब एक फैन ने लीजा से उनके तीसरे बच्चे के बारे में पूछा। फैन ने लीजा की पोस्ट पर कमेंट करके लिखा, हे, क्या तुम मुझे बता सकती हो कि तुम्हारे तीन छोटे-छोटे बच्चे कहाँ हैं? इसके जवाब में लीजा हेडन ने लिखा, इन माय आर्म्स। इसी के साथ लीजा ने अपने तीसरे बच्चे के दुनिया में आने की घोषणा कर दी। इससे पहले एक्ट्रेस ने एक वीडियो में अपने होने वाले बच्चे का जेंडर भी बताया था। वहीं देश के सबसे popular comedian Kapil Sharma the Kapil Sharma show के अगले सीजन के साथ बहुत जल्दी वापसी करने वाले हैं। फैंस शो की वापसी का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं और उनकी फैन फॉलोइंग हर उम्र के लोगों के बीच है। मेकर्स इसकी तैयारी में पिछले कुछ वक्त से जुटे हुए हैं। शो के इस नए सीजन में एक नया फॉर्मेट और नई टीम होगी और नए सीजन के लिए कपिल खुद काफी ज्यादा फीस चार्ज करेंगे। रिपोर्ट्स के मुताबिक कपिल शर्मा शो के पिछले सीजन तक होस्ट करने के लिए हर एपिसोड के लिए 30 लाख रुपए चार्ज करते थे। अब उन्होंने हर एपिसोड की फीस बढ़ाकर 50 लाख रुपए कर दी है।
तो Good Morning India में फिलहाल के लिए इतना ही, लेकिन देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहिए News World India.